हेलो फ्रेंड्स, Apna KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं सोयाबीन आलू की नई रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक कप सोयाबीन ले ली हूँ मैं। सोयाबीन को 10 मिनट तक पानी में भिगा करके रख दी हूँ और सोयाबीन अच्छे से फूल चुका था। उसके बाद इसका सारा पानी निचोड़ ली हूँ। आप देख सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे और एक प्याज में चार टुकड़ा कट कर लेंगे और उसका जितना भी कली है उसको सारा अलग अलग कर लेंगे इस तरह से। छोटे छोटे आलू लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं तीन आलू ली हूँ और उसको अच्छे से छील करके धो ली हूँ। धोने के बाद उसको कट कर ली हूँ एक आलू में दो टुकड़े। तो आलू आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए मसाले तैयार कर लेते हैं। मिक्सर ग्राइंडर के जार में 10 से 12 छीली हुई लहसुन की कलियां डालेंगे, एक चम्मच कटे हुए अदरक के टुकड़े, आधा चम्मच धनिया, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच जीरा, दो लौंग, दो छोटी इलायची, तीन छोटे छोटे दालचीनी के टुकड़े, दो हरी मिर्च, एक टमाटर कटा हुआ और एक प्याज स्लाइस किया हुआ। अब इन सारे मसालों को पीस लेंगे। तो देखिए मसाले पीस चुके हैं। चूल्हे पे कढ़ाई रख देंगे। जब गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच तेल डालेंगे और इसमें डालेंगे सोयाबीन। तो गैस का फ्लेम लो रखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग सोयाबीन को फ्राई कर लेंगे। तो लो फ्लेम पर ही इस तरह से बार बार चलाते रहेंगे लगातार और सोयाबीन को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सोयाबीन फ्राई हो चुके हैं। अब इसको हम लोग एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो देखिए सारे सोयाबीन अच्छे से फ्राई हो गए हैं। उसी कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल और डालेंगे और उसमें डालेंगे कटे हुए आलू और आलू को मीडियम टू लो फ्लेम पर पलट पलट करके डीप गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे दोनों तरफ से।
तो देखिए आलू फ्राई हो गए हैं दोनों तरफ से। अब इसको हम लोग निकाल लेंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे प्याज की कलियां। और प्याज की कलियों को लो फ्लेम पर हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं भुनना है, बस हल्का सा सॉफ्ट करना है। तो इस तरह से चलाते रहेंगे और लो फ्लेम पर ही हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज की कलियां सॉफ्ट हो गई हैं। अब इसको हम लोग निकाल लेते हैं एक बर्तन में। अब उसी बचे हुए तेल में ऐड करेंगे एक तेज़पत्ता, दो सूखी मिर्च और एक चम्मच सौंफ। सौंफ पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इन सारे चीज़ों को हल्का सा भून लेंगे और इसमें ऐड करेंगे पीसे हुए मसाले, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर ही पाँच मिनट तक भूनेंगे और मसालों को इस तरह से देखिए लगातार चलाते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं, मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए आलू और फ्राई किए हुए सोयाबीन और प्याज भी। अब मसालों में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर ही दो मिनट तक भूनेंगे मसालों के साथ सोयाबीन और आलू को भी। तो इस तरह से चलाते रहेंगे और दो मिनट तक और भूनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं, मसालों के साथ सारी चीज़ें अच्छे से भून चुके हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे दो छोटी कटोरी पानी। तो पानी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ढक्कन लगा करके 10 से 12 मिनट तक लो फ्लेम पर ही पकने देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो देखिए 10 से 12 मिनट हो चुके, ढक्कन हटाएंगे और इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। तो इस तरह से ऊपर से डाल दें और धनिया की पत्ती को अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्जी रेडी है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। इस तरह से ट्राई ज़रूर करें, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो देखिए कितनी सुंदर इसमें से खुशबू आ रही है। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्जी रेडी है। इस तरह से ट्राई ज़रूर करें, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।